नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल तारिक GK पर। दोस्तों इस वीडियो में यूपी बोर्ड class 12 english के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ेंगे। ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं। पेपर में यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। अगर आप लोग ने इतना पढ़ लिया तो आपके 90 मार्क्स पक्के हैं। तो आप लोग वीडियो केयरफुली देखना और अच्छे से समझना। तो दोस्तों चलिए क्वेश्चन को देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सेक्शन डी को देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 7 दिया गया है, answer the following questions in about 40 words each, यानी कि इसका आंसर आपको 40 वर्ड में देना है, कम से कम 40 वर्ड्स में इसका आपको आंसर देना है, ठीक है। एक क्वेश्चन 4 नंबर का रहेगा दोस्तों। अब क्वेश्चन को देख लेते हैं। एक क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर ए दिया गया है, what happened with Charlie at the ticket window. और यहाँ पे और में दिया गया है, what was the wonder author realised reaching, reaching Antarctica. अब क्वेश्चन नंबर बी को देख लेते हैं। एक क्वेश्चन और दोस्तों यहाँ पे आपको इन दोनों में से आपको कोई एक करना है, ठीक है। या तो आपको इसको करना है या तो आपको इसको करना है, इन दोनों को नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बी को देख लेते हैं, who was Evans, why did he want to learn in the cell. और दोस्तों मैं जितना क्वेश्चन करा रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग एक भी क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा। अगर आप लोग ने इतना तैयार कर लिया तो आपके एग्जाम में 90 मार्क्स पक्के रहेंगे। तो आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से आप लोग तैयार कर लेना। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100% पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ देख लेते हैं, यहाँ पे क्या कह रहा है, who was Hannah, how did she meet Sadao, ठीक है। इसको भी आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है, what was the basis tale told by Jack. इन तीनों को, इन तीनों में से आपको कोई एक करना है, ठीक है। आपको इन तीनों को नहीं करना है, आप लोग अच्छे से समझ लेना, ठीक है दोस्तों। इन तीनों में से कोई एक करना है आपको, आप लोग तीनों मत कर देना, ठीक है। चलिए अब यहाँ देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 8 में क्या दिया गया है, answer any one of the following in about 80 words. इसका आंसर आपको 80 वर्ड्स में देना है, ठीक है। इसका आंसर आपको 80 वर्ड्स में देना है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये क्वेश्चन 7 नंबर का है, ठीक है। ये क्वेश्चन 7 नंबर का है। क्वेश्चन को आपको पहले अच्छे से पढ़ना है, फिर आपको आंसर देना है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है, who was the invigilator, what did he carry with him inside the cell, how did he instruct Evans for the exam, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आप लोग क्वेश्चन बी में क्या दिया है, who was the general, why did how was doctor Sadao close to him, how did he promise to help doctor Sadao, ठीक है।
अब यहाँ पे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, read the following extract carefully and answer the question that follow. इस क्वेश्चन को आपको केयरफुली पढ़ना है और इसका आंसर देना है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये क्वेश्चन सिक्स नंबर का है, ठीक है, ये क्वेश्चन सिक्स नंबर का है। मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ ताकि अच्छे से दिखाई दे। और यहाँ देखिए आप लोग, यहाँ पे क्या दिया है, when aunt is dead her terrified hands, ठीक है, will be. और नीचे देखिए आप लोग, still ringed with the orderless she was mastered by. आपको क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है, मुझे बताने की पूरा जरूरत नहीं है। आप लोग क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना और अपना आंसर निकाल कर अच्छे से तैयार कर लेना और एग्जाम में चले जाना। नब्बे परसेंट मार्क में पक्के रहेंगे, ठीक है, आपके नब्बे मार्क्स पक्के रहेंगे, आपके नब्बे मार्क्स पक्के रहेंगे, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ठीक है, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपके नब्बे मार्क्स पक्के रहेंगे दोस्तों। बस आप लोग, मैं जितना बता रहा हूँ बस आप लोग उतना तैयार कर लो तो आपके एग्जाम में नब्बे मार्क्स पक्के रहेंगे। क्लियर है? चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे सेक्शन बी को देख लेते हैं, राइटिंग। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन दस नंबर का रहेगा, ठीक है, ये क्वेश्चन दस नंबर का रहेगा, आप लोग इसे अच्छे से तैयार कर लेना। यहाँ पे क्वेश्चन को पढ़ते हैं, write an article on any one of the following topics in about hundred to one fifty words, ठीक है, यहाँ पे हंड्रेड टू वन फिफ्टी वर्ड्स में आपको लिखना है, यानी कि सौ से लेकर एक सौ पचास वर्ड्स के बीच में आपको लिखना है। अब यहाँ पे दिया गया है, ए में दिया गया है a hot summer day, B में दिया गया है लिविंग is an art, और सी में दिया गया है वैल्यू ऑफ रीडिंग न्यूज़पेपर। इन तीनों में से आपको कोई एक लिखना है, ठीक है, इन तीनों में से आपको कोई एक लिखना है। आप लोग तीनों में से कोई एक तैयार कर लेना, या तो आप तीनों तैयार कर लेना, ठीक है। अगर आप लोग इतना तैयार कर लेते हो तो आपके यहाँ से दस नंबर कंफर्म रहेंगे दोस्तों, तो आप लोग अच्छे से तैयार कर लेना, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट दिया गया है write a letter to the editor of a newspaper about the frequent breakdown of electricity in your locality, ठीक है, ये भी दस नंबर का रहेगा, ये भी दस नंबर का है, तो आप लोग इसे अच्छे से तैयार कर लेना। और यहाँ पे और में दिया गया है, ठीक है, अथवा में करके दिया गया है, इसको भी आप लोग अच्छे से पढ़ लेना, इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। मैं जितना करा रहा हूँ अगर आप लोग ने उतना तैयार कर लिया तो आपके एग्जाम में नब्बे मार्क्स पक्के रहेंगे, ठीक है, आपके एग्जाम में नब्बे मार्क्स पक्के रहेंगे दोस्तों। बस मैं जितना बता रहा हूँ अगर आप लोग उतना तैयार कर लेते हो तो आपका एग्जाम बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और जो लोग चैनल पर नए हैं वो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे भी ऐसे आपको कंटेंट दिया जाएगा, आगे भी ऐसे आपको क्वेश्चन दिया जाएगा। मैं जितना क्वेश्चन करा रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग एक भी क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा, सभी क्वेश्चन को अच्छे से पढ़कर जाइएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। Write the central idea of any one of the following poems. दोस्तों आपको इसमें सेंट्रल आइडिया लिखना है। यहाँ पे आपको तीन सेंट्रल आइडिया दिया रहेगा, ठीक है। इनमें से आपको बस एक करना रहेगा, ठीक है। तीनों में से आपको कोई एक करना रहेगा, आपको तीनों नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको अच्छे से पढ़ लेना है कि write the central idea of any one यानी कि कोई एक, ठीक है। एनी वन यानी कि मतलब कोई एक, ऑफ द फॉलोइंग पोएम्स। तो आपको इन तीनों को अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। या तो आप इसे तैयार कर सकते हैं, a thing of beauty, keeping quiet, my mother at sixty six. आप तीनों में से कोई एक तैयार कर लेना या तो तीनों तैयार कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे दिया गया है ए में a thing of beauty, B में दिया गया है कीपिंग क्वाइट और सी में दिया गया है my mother at sixty six. और दोस्तों मैंने आपको आज दोपहर में एक वीडियो डाला था सेंट्रल आइडिया पे, मैंने उसमें चार सेंट्रल आइडिया बताए थे। अगर आप लोग उस वीडियो को देखे होंगे तो आपका सेंट्रल आइडिया अच्छे से तैयार हो गया होगा। और दोस्तों अगर आप इतना कर लेते हो, मैं जितना बता रहा हूँ, तो आपके एग्जाम में कंफर्म है कि यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। तो मैं बस जितना बता रहा हूँ उतना आप लोग तैयार कर लो, ठीक है। और अपने सभी दोस्तों को शेयर भी कर देना, जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं, जिनका भी पेपर कल है, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर देना वीडियो को, ठीक है। चलिए अब इसमें अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो इसमें हम लोग अब ग्रामर के सेक्शन को पढ़ते हैं। ग्रामर को आपको अच्छे से पढ़कर जाना है, क्योंकि ग्रामर में आपको सही सही करना होता है, ठीक है। तो आप लोग ग्रामर को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यहाँ देखिए क्या कह रहा है, choose the correct option to answer the following question, ठीक है। और दोस्तों ग्रामर आपका दस नंबर का रहेगा, तो आप लोग ग्रामर को अच्छे से तैयार कर लेना। अगर आप लोग ने इतना तैयार कर लिया ग्रामर को अच्छे से तो आपका दस नंबर कंफर्म रहेगा। मैं बस जितना बता रहा हूँ आप लोग बस उतना तैयार कर लेना, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। The man who can not read and write is called, ठीक है। आपको वहां पे चार ऑप्शन दिए रहेंगे, अपना आपको सही आंसर बताना होगा। तो इसका सही आंसर रहेगा यहाँ पे इलिटरेट, ठीक है। यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा इलिटरेट, आपको अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बी में क्या कह रहा है, the phrase the phrase leap and bounds mean. इसका सही आंसर रहेगा क्या रहेगा, प्रोग्रेसिंग रैपिडली, ठीक है। इसका सही आंसर रहेगा प्रोग्रेसिंग रैपिडली। अच्छे से आपको याद कर लेना है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर सी को देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सी में क्या कर रहा है, द सिनोनिम ऑफ डिस्पाइज, ठीक है। द सिनोनिम ऑफ डिस्पाइज यानी कि डिस्पाइज का आपको सिनोनिम बताना है, ठीक है। डिस्पाइज का आपको सिनोनिम बताना है, तो डिस्पाइज का सिनोनिम होता है हेट, ठीक है। हेट मतलब होता है घृणा। अच्छे से आपको याद रखना है दोस्तों। सिनोनिम ऑफ डिस्पाइज यानी कि डिस्पाइज का आपका सिनोनिम बताना है, सिनोनिम मतलब होता है पर्यायवाची। अच्छे से आप लोग याद कर लेना। चलिए अगला देख लेते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए आप लोग क्या कह रहा है, the phrase a bone of contention mean. इसका राइट आंसर रहेगा ए डिस्टर्बिंग मैन, ठीक है। अच्छे आप लोग याद कर लेना, ए डिस्टर्बिंग मैन, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या करा है, द सिनोनिम ऑफ बेन। यहाँ पे सिनोनिम पूछा गया है बेन का, ठीक है। बेन का सिनोनिम क्या होगा, यानी कि पर्यायवाची। तो इसका राइट आंसर रहेगा बानिश, ठीक है। बेन का जो सिनोनिम होता है वो बानिश होता है, आप लोग अच्छे से देख लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब यहाँ पे पढ़ते हैं, यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, I meet a boy whom we all know is a good, good bowler, ठीक है। नीचे पढ़िए आप लोग, which word in the, which word in this sentence is an error. इसमें आपको एरर सेंटेंस बताना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, हुम हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपका जो एरर सेंटेंस हो जाएगा, यहाँ पे हुम दिया गया है, ये आपका एरर हो जाएगा, ठीक है। सी में देखिए क्या कर रहा है, the antonym of beneficial is. यहाँ पे आपसे पूछा गया है बेनिफिशियल का एंटोनिम, ठीक है, यानी कि विलोम शब्द। तो बेनिफिशियल का एंटोनिम हो जाएगा हार्मफुल, बेनिफिशियल का आपका एंटोनिम हो जाएगा हार्मफुल। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं क्या कर रहा है। दिया गया है change any one of the following into indirect speech. इसमें आपको इनडायरेक्ट स्पीच बताना है और दोस्तों ये दो नंबर का है, ठीक है, आपको इसे अच्छे से पढ़ लेना है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है फर्स्ट में, are you angry my friend said the king because you, because you have lost your leader, ठीक है। इसका आपको इनडायरेक्ट स्पीच बनाना है, ठीक है। इसका आपका, इसके, इसका आपको इनडायरेक्ट बनाना है, ठीक है। आप लोग अच्छे से पढ़ लेना। यहाँ पे देखिए दूसरे में क्या दिया गया है, the doctor said to the patient do not eat too much. इसको भी आपको इनडायरेक्ट बनाना है। अब यहाँ हम लोग देख लेते हैं बी में क्या दिया गया है, combine any one of the following as directed. ये भी क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा, ठीक है। यहाँ पे क्या कह रहा है, he fired he saw a tiger. इसको आपको सिंपल सेंटेंस में बनाना है, ठीक है। आप लोग इजीली बना सकते हो। यहाँ पर देख लेते हैं दूसरे नंबर क्या दिया गया है, the way, the way was long the old man was very weak and tired, ठीक है। इस सेंटेंस को आपको कंपाउंड सेंटेंस में बनाना है, ठीक है। बिल्कुल इजी होता है कंपाउंड सेंटेंस, आप लोग बना लेना। चलिए यहाँ पे देखते हैं सी में क्या कर रहा है, change any one of the following as directed. ये भी क्वेश्चन दो नंबर का है, ठीक है। आप लोग इसे अच्छे से देख लेना। यहाँ पे क्या कर रहा है, Mohan ran a very long race. इसको आपको पासिव वॉइस में बनाना है, ठीक है दोस्तों, क्लियर है। और यहाँ पे देखिए आप लोग, मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। यहाँ पे एक दिया गया है एवरीबॉडी लाइक्स टू बी, यहाँ पे दिख नहीं रहा है क्योंकि यहाँ पे ब्रश का आइकन आ गया है, मैं इसे हटा देता हूँ। यहाँ पे आप लोग पढ़ लेना। यहाँ पर दूसरा में दिया गया है everybody likes to be prosperous, ठीक है। इसका आपको इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना है। तो दोस्तों मैंने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए हैं। अगर आप लोग ने इतना तैयार कर लेते हो तो आपके एग्जाम में, आपके एग्जाम में नब्बे मार्क्स पक्के रहेंगे, ठीक है। तो आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से समझ लेना।
ठीक है, और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर देना। जो भी स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट यूपी बोर्ड class 12 में है, जिनका कल पेपर है, तो आप लोग सभी क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से समझ लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में 100% पूछा जाएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.